हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target IQ for law में। जैसा कि हम लोग जानते हैं अभी जैसे अभी पहले ही कुछ दिन पहले ही Bihar civil जज 2023 का पेपर हुआ है, तो इससे संबंधित हम लोग पेपर लेवल और कट ऑफ किससे संबंधित हम लोग बात करेंगे इसमें। तो पेपर का लेवल देखा जाए तो पिछले साल जो पेपर हुआ था Bihar civil जज का, उसकी अपेक्षा इस बार बिल्कुल डिफरेंट पेपर था। डिफरेंट इन द मीन कि जीएस जिस तरीके से आया था पिछले साल और जिस तरीके से इस साल आया था, और दूसरी चीज़ जो लॉ पिछली बार आया था और इस बार जो लॉ आया है, दोनों में अंतर है। जीएस में तो ज़्यादा ही अंतर है, लॉ की अगर बात करेंगे लॉ में थोड़ा अंतर है। अब अंतर किस चीज़ का है ये देखते हैं। पेपर लेवल जो था पिछले बार की अपेक्षा इस बार जी लॉ का, वो इस बार मॉडरेट टू टफ था। और जीएस की हम लोग बात करें तो जीएस के पेपर जो पिछले बार हुए थे वो थोड़े मॉडरेट टू टफ थे, मगर इस बार इजी टू मॉडरेट था। मगर हम लोग इजी टू मॉडरेट को अगर judiciary इस एस्पिरेंट के पर्पज़ से देखें तो ये भी मॉडरेट से अबव ही था, मगर टफ से नीचे था। ऐसा नहीं है कि अगर सौ क्वेश्चन आए थे तो उसमें सौ में से नब्बे या अस्सी स्टूडेंट कर पाए हैं। इसमें भी एन एवरेज अगर देखें तो जिसके पिछली बार चालीस पैंतालीस जीएस में बन पा रहे थे, पचास बन पा रहे थे, उन्होंने इस बार सिक्सटी, सिक्सटी फाइव या सेवेंटी के करीब किया है, जो ठीक ठाक अच्छे स्टूडेंट थोड़े हैं, उन्होंने सेवेंटी या सेवेंटी फाइव मोस्टली, या जो बहुत अच्छे हैं वो एट्टी के करीब कर पाए हैं। तो इससे कट ऑफ के निर्धारण में यही एक चीज़ बात पता चलती है हम लोगों को, और जितने भी सीनियर हमारे कुछ स्टूडेंट्स हैं और जो हमारे कुछ सीनियर टीचर हैं उनसे भी बात डिस्कशन से बात पता चली कि जो पेपर का कट ऑफ है वो डिसाइड करेगा जीएस, लेकिन इस बार डिसाइड कौन कर रहा है? इस बार डिसाइड कर रहा है लॉ पेपर, जो कि लॉ इस बार थोड़ा टफ ही था पिछली बार की अपेक्षा। तो जीएस में एज हम लोग देखें तो जीएस में लड़कों ने जो किया होगा, बच्चों ने जो किया होगा, एन एवरेज अगर देखा जाए तो सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव, ये मैं अच्छे बच्चों की बात कर रहा हूँ जो थोड़े ठीक ठाक पढ़ने में हैं। लॉ की बात करें तो लॉ में नाइन्टी टू हंड्रेड, ये लॉ के हैं, ठीक है। तो इतने नंबर इतने नंबर स्कोर अच्छे ठीक ठाक स्टूडेंट कर पाए होंगे। अब फिर हम लोग बात करते हैं कट ऑफ की। तो अगर हम लोग कट ऑफ देखें तो जनरल की कट ऑफ जाएगी, देखिए जनरल की ये एक्सपेक्टेड है, कोई जानते हैं, आप लोग भी जानते हैं, कोई किसी को कुछ कंफर्म पता नहीं होता है आयोग के अलावा। तो जो हमारे सीनियर या जो हमारे और भी स्टूडेंट्स हैं, एस्पायरेंट्स हैं, उनसे बात करके ये पता चला कि ये one sixty five to seventy के करीब ये जनरल जा सकती है। जैसा लोग बता रहे हैं कि कट ऑफ बहुत हाई जाएगी, नहीं, ऐसा नहीं है। पेपर जीएस का इजी आया था, मगर बच्चों से गलतियाँ भी हुई हैं। और जहाँ तक लॉ की बात की जाए, लॉ पेपर भी मॉडरेट टू टफ आया था, जिसमें बहुत से बच्चों को जो ये था कि मेरा बहुत सही गया है, बाद में जब आंसर की मिलाने पर ये पता चली, फ़िलहाल अभी आंसर की ऑफिशियल आई नहीं है, तो पता चला ये कि उन, उन्होंने भी लॉ में बहुत सारी गलतियाँ की हैं। तो मेरे हिसाब से ये कट ऑफ होनी चाहिए जनरल की। बाकी आयोग के आंसर की आने के बाद कट ऑफ हो सकता है ऊपर नीचे दो चार नंबर हो जाए, मगर सेवेंटी फाइव से अबव, वन सेवेंटी फाइव से अबव ऊपर नहीं जाएगी किसी भी कीमत पर। अगर आप इस क्राइटेरिया के अंदर हैं तो आप मेंस की तैयारी आज ही शुरू कर दीजिए। धन्यवाद।